पाठ एक, भाषा और व्याकरण लैंग्वेज एंड ग्रामर वाह, विवान, तुमने तो मैच में बहुत अच्छे रन बनाए। धन्यवाद कमल। अच्छा आज तुम पहुँच जाओगी? मौसी के घर आने पर हम सब पिकनिक पर जाएँगे। इस चित्र में सभी एक दूसरे से कुछ कह रहे हैं और सुनकर समझ रहे हैं। हम बोलकर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं और सुनकर समझते हैं। इस चित्र में माताजी कहानी लिख रही है, पिताजी पुस्तक पढ़ते हुए मुस्कुरा रहे हैं, लीना पत्र पढ़कर खुश हो रही है। हम लिखकर भी अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं और पढ़कर समझते हैं। इन चित्रों में ये सब लोग बोलकर, सुनकर, लिखकर और पढ़कर एक दूसरे को अपने मन की बातें समझा रहे हैं और एक दूसरे के मन की बातें समझ भी रहे हैं। इस प्रकार एक दूसरे की बातें समझना और समझाना ही भाषा है। जिस साधन से हम अपने विचारों या बातों को दूसरों पर प्रकट करते हैं, उसे भाषा कहते हैं। मनुष्य ही भाषा बोलते हैं, बाकी प्राणी तो सिर्फ़ आवाज़ें ही करते हैं, जैसे चिड़िया ची ची करती है, मेंढक टर टर करता है, कुत्ता भौं भौं करता है। लोग अलग अलग भाषाएँ बोलते और लिखते हैं। गुजरात में रहने वाला गुजराती और पंजाब में रहने वाला पंजाबी भाषा बोलता है। इसी तरह अलग अलग देशों में अलग अलग भाषाएँ बोली जाती है। जर्मनी के लोग जर्मन और चीन के लोग चीनी भाषा बोलते हैं। इंग्लैंड में अंग्रेज़ी भाषा बोली जाती है। हमारी कुछ भाषाएँ बांग्ला, मलयालम, कश्मीरी, राजस्थानी, मराठी, पंजाबी, तमिल, उड़िया। हिंदी हमारी राजभाषा है। ये पूरे देश में बोली और समझी जाती है। भाषा के रूप। बातों को समझाने और समझने के आधार पर भाषा के तीन रूप होते हैं। भाषा के रूप। मौखिक भाषा, लिखित भाषा, सांकेतिक भाषा। एक, मौखिक भाषा। बोलकर अपनी बात दूसरों को समझाना और उनकी बात को सुनकर समझना मौखिक भाषा है। दो, लिखित भाषा। लिखकर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाना और पढ़कर लिखी हुई बात को समझना लिखित भाषा है। तीन, सांकेतिक भाषा। संकेत या इशारों द्वारा अपनी बात दूसरों तक पहुंचाना और उन संकेतों को देखकर समझना सांकेतिक भाषा है। व्याकरण के अंतर्गत सांकेतिक भाषा का अध्ययन नहीं किया जाता।
व्याकरण। कई बार बोलते या लिखते समय हम गलत या अशुद्ध भाषा का प्रयोग कर लेते हैं। इससे हमें अपनी बात समझाने और दूसरे की कही बात को समझने में मुश्किल होती है। जैसे मान लो यदि राम कहे, मैं आम खाती हूँ तो मैं समझूँगी कि राम कोई लड़की है, क्योंकि राम ने अशुद्ध भाषा का प्रयोग किया है। उसे कहना चाहिए था, मैं आम खाता हूँ। व्याकरण हमें भाषा का सही प्रयोग सिखाता है। व्याकरण हमें भाषा को सही सही बोलना, पढ़ना, लिखना और समझना सिखाता है। हमने सीखा, हम अपने मन के विचारों, बातों को एक दूसरे तक पहुँचाने के लिए भाषा का प्रयोग करते हैं। भाषा के तीन रूप होते हैं, मौखिक, लिखित और सांकेतिक। भाषा का प्रयोग केवल मनुष्य करते हैं। व्याकरण में केवल मौखिक और लिखित भाषा का ही अध्ययन किया जाता है। भाषा का शुद्ध रूप हम व्याकरण से सीखते हैं।